तो आज मैं आप लोगे शाष्य करने जा रही हूँ दही की सब्जी अगर आपके घर में कोई भी सब्जी आवलेबल ना हो तो आप इसे बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बना सकते हैं तो चले हम दही की सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने एक प्यास साइस का में एक प्यास निया मीडम साइज है 2 दो लाल ञेट मीर्च और हरी मीर्च और हरी मिर्च जुतना और छीप आप से सब्सायर इंडागीसे और यहां पर मैंने दही ले लिया है वावल करते हैं और कडाई मैंने रख दिया is aने 2 Kita फून अब इसमें तड़के मैं एड़ कर दूंगी वन टेस्पून राई इससे राई का बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है इस सब्जी में और जैसी हमारी राई चटक जाएगी वैसी इसमें हम एड़ कर देंगे बारिक कटा हुआ लसन अब लसन को गोल्डन म्राउन होने देंगे अब इसमें हम एड़ कर देंगे बारिक कटा हुआ हारा मिर्च यकीन मानिया आप अगर इस सब्जी को खाएंगे तो आप इसे रोज बनाना पसंद करेंगे बहुत ही बढ़िया और डिलेसे सब्जी है अब इसे मैं एड़ कर दूँगी कड़ी पत्ता अब इसे मैंने एड़ कर दिया है यह प्यास स्लाइस में कट करना है हमें प्यास इससे हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है इससे 50% ही पकाना है अब इस मैट कर देंगे हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर अब इस मैट कर दूँगे मैं हाफ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टीस्पून धनिया पाउडर हाफ टीस्पून गरम मसाला और यहाफ टीस्पून काश्मिरी लाल मिर्च पाउडर इससे बहुत ही बढ़िया इसका कलर आएगा अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से हम भून लेंगे मसालों को अब इसमें हम एड़ कर देंगे स्वाद अनुसार नमक अब हमें इसे गैस का फ्लेम बंद कर देना है और बंद करके इसमें हम दही आड़ कर देंगे वरना दही के फटने की चांसेज रहते हैं अब इसे मच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम एड़ कर देंगे बारिक कट हुआ हरा धनिया जिससे और भी बढ़िया इसका फ्लेवर आएगा यह देखिए हमारी जो है दही की सबजी डिलीसेस और लाजवाब बनकर तयार है आप इसे पराठे के साथ चावल के साथ इंजॉय कीजिए बहुत ही लाजवाब सबजी है अगर मेरी वीडियो पसंद आये तो प्लीस लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए और मेरे चैनल पे पिला है यह दो है अगर खिला है।